Kisan of India के पॉडकास्ट में सभी का स्वागत है। मैं हूं पूनम। आज मैं आपको एक ऐसे किसान के बारे में बताने जा रही हूं जिनसे सफलता का गुरु मंत्र लेने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। राजस्थान के बाड़मेर जिले के सदुलाराम चौधरी ने तपती रेत में खजूर की खेती करके इस बात को साबित कर दिखाया है कि हिम्मत करने वालों की हार नहीं होती। सदुलाराम चौधरी ने न सिर्फ पानी की भारी किल्लत का हल निकाला, बल्कि नामुमकिन को भी मुमकिन कर दिखाया। सदुलाराम खजूर की खेती और पैकेजिंग करके बेचते हैं, लेकिन उनकी कामयाबी की कहानी सुनकर लोग हैरान रह जाते हैं। लेकिन उनकी जिस कामयाबी की कहानी को सुनकर लोग हैरान रह जाते हैं, उस कामयाबी को हासिल करना आसान नहीं था। सदुलाराम चौधरी ने जब खजूर की खेती करने के बारे में सोचा तो उन्हें इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी, लेकिन उन्हें खेती में नए नए प्रयोग करना पसंद था। इसलिए उन्होंने साथी किसानों के मना करने के बावजूद खजूर की खेती शुरू की। आज उनसे गुरु मंत्र लेने के लिए दूर दूर से किसान आते हैं। वैसे आपको बता दें, राजस्थान के बाड़मेर जिले में खेती करना चुनौती से भरा है। यहाँ गर्मी में तापमान 51 डिग्री तो सर्दियों में 0 डिग्री तक पहुंच जाता है। लोगों को कई किलोमीटर की दूरी तय करके पानी की व्यवस्था करनी पड़ती है। ये जिला आपदा प्रभावित क्षेत्रों में आता है। खेती को अपना जीवन समर्पित कर चुके सदुलाराम ने इस इलाके में खेती करने के लिए लीक से हटकर काम करने की सोची। Kisan of India से की गई बातचीत में उन्होंने कहा कि इस इलाके में खेती करना मधुमक्खी के छत्ते में हाथ डालने जैसा था। उनके इलाके के लोग पहले खेती नहीं करते थे। रेगिस्तान में पले बड़े सदुलाराम ने बचपन से ही पानी की कमी से सूखती फसलों को देखा था। इसलिए हरदम कुछ नया सोचने वाले सदुलाराम ने सबसे पहले पानी की समस्या को सुलझाने की ठानी। इसके लिए उन्होंने 40 फीट ओपन बोरवेल का निर्माण करवाया। इसे बनाने में 50 आदमियों को 15 दिन का समय लगा। पानी मिलना शुरू तो हो गया, लेकिन अभी भी कम था। ऐसे में उन्होंने कम पानी में होने वाले जीरे और इसबगोल की खेती शुरू की। हालांकि कुछ ही समय बाद नई चुनौतियां सामने आने लगी। बार बार पंप खराब हो जाता, छोटा पाइप होने की वजह से पानी ज्यादा दूर तक नहीं पहुंच पाता था। इसके लिए उन्होंने दिन रात कड़ी मेहनत करके छोटे पाइपों की मदद से क्यारियां बनाकर फसल तक पानी पहुंचाने का काम किया। वक्त के साथ खेती के बदलते तौर तरीकों को भी वो अपनाते चले गए। सदुलाराम चौधरी ने खेती से मॉडर्न टेक्नोलॉजी को भी जोड़ा। साल 1999 में उन्होंने अपना पहला ट्रैक्टर खरीदा। इसके पीछे उनकी सोच साफ थी कि मेहनत को जब तकनीक का साथ मिलेगा तो नतीजे भी बढ़िया ही आएंगे। सदुलाराम चौधरी कहते हैं कि तकनीक के साथ हाथ मिलाकर पहले के मुकाबले उनके खेतों से अच्छी फसल होने लगी। अच्छी फसल मिलने से आमदनी बढ़ी तो आत्मविश्वास भी बढ़ा।
हमेशा की तरह लीक से हटकर सोचने वाले सदुलाराम चौधरी ने खेती में एक और नया प्रयोग करने का फैसला किया। ये प्रयोग बाड़मेर में खजूर की खेती करने का था। जब उन्होंने अपने अन्य किसान साथियों को इस प्रयोग के बारे में बताया तो हर किसी ने उन्हें ऐसा करने से मना किया, ये कहकर कि यहाँ की मिट्टी खजूर की खेती के लायक नहीं है, सारा पैसा डूब जाएगा। पर सदुलाराम चौधरी अपना मन बना चुके थे। उनसे पहले कभी किसी ने बागवानी में हाथ नहीं आजमाया था। सदुलाराम को भी पूरी जानकारी नहीं थी। इसके लिए वो 500 किलोमीटर दूर भुज जा पहुंचे और बागवानी की पूरी जानकारी लेकर खजूर की खेती शुरू की। गुजरात के कच्छ की तर्ज पर उन्होंने खजूर के पेड़ लगा दिए और ऐसा करने वाले वो तब अकेले किसान थे। खजूर की बागवानी उनका जुनून बन गया था। आज की तारीख में सदुलाराम चौधरी का नाम राजस्थान में खजूर की बागवानी को सफल बनाने वाले किसानों में शुमार है। इस सफलता के बाद सदुलाराम ने खजूर की अलग अलग किस्मों के पौधे लगाए। साल दर साल वो सफलता की सीढ़ियां चढ़ते गए। आज की तारीख में वो खजूर की करीब 10 किस्मों की खेती करते हैं। खजूर के लिए मार्केट भी उन्होंने खुद ही तैयार की। खजूर की पैकेजिंग को वो बाजार में बेचते हैं। सियोल डेट फार्म के नाम से उनके खजूर बाजार में बिकते हैं। बंजर जमीन से शुरू कर उसे उपजाऊ बनाने वाले सदुलाराम की पहचान अब एक सफल और प्रगतिशील किसान के रूप में होती है। जो किसान पहले उन्हें बागवानी से बचने की सलाह दिया करते थे, आज वो उनके पास गुरु मंत्र लेने के लिए आते हैं। बाड़मेर जिले में ही कई किसान खजूर के बाग लगा चुके हैं। सदुलाराम खजूर के साथ साथ अंजीर की भी बागवानी करते हैं। उनके इंजीनियर बेटे चंद्रप्रकाश चौधरी भी इस काम में अपने पिता का हाथ बटाते हैं। उन्हें उनकी उपलब्धियों के लिए कई सम्मानों से भी नवाजा जा चुका है। तो कैसी लगी आपको सदुलाराम चौधरी की कामयाबी की कहानी? अगर आप खेती, बागवानी, एग्री बिजनेस या एग्री एंटरप्रेन्योरशिप से जुड़ी कोई भी जानकारी, खबर या अपने अनुभव Kisan of India के साथ साझा करना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर 9599273766 पर कॉल करके या फिर अपना वीडियो रिकॉर्ड करके हमें भेज सकते हैं। Kisan of India के जरिए हम आपकी बात लोगों तक पहुंचाएंगे, क्योंकि हम मानते हैं कि किसान उन्नत तो देश खुशहाल। आज के इस पॉडकास्ट को सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।